Doctor A P J Abdul Kalam की आत्मकथा का नाम अग्नि की उड़ान। सपनों की ऊंचाइयों को खुद तय करना सिखाती है अग्नि की उड़ान। अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जलो। Doctor A P J Abdul Kalam की आत्मकथा का नाम अग्नि की उड़ान बिल्कुल सटीक ही रखा गया है। अखबार बेचने से लेकर साइंटिस्ट बनने तक का सफर आसान नहीं था। अब्दुल कलाम से मिसाइल मैन बनना सचमुच अग्नि की उड़ान ही रही। सपने तो हर कोई संजो लेता है, लेकिन सपनों को पूरा करने का मादा हर किसी में नहीं होता। हमें कभी भी जीवन में परेशानियों से घबराना नहीं चाहिए और न ही घबराकर अपने कदम पीछे हटाने चाहिए। हमें हर हालात का डटकर सामना करना चाहिए, अपने तय किए लक्ष्य की ओर बिना रुके बिना थके आगे बढ़ते रहना चाहिए। अग्नि की उड़ान किताब आपको सपने देखने के लिए प्रेरित करती है, साथ ही उन सपनों को पूरा करने का जज्बा भी आपके अंदर भरती है। अग्नि की उड़ान में अरुण तिवारी ने सबसे पहले अब्दुल कलाम के बचपन और पारिवारिक स्थिति के बारे में बताया है। तमिलनाडु के रामेश्वरम के एक गरीब तमिल परिवार में जन्मे अब्दुल कलाम के पिता का नाम जैनुलाब्दीन था। इनके पिता अनपढ़ होने के बावजूद भी बहुत बुद्धिमान थे। वह स्वभाव से उदार और दयालु थे। अब्दुल कलाम की माता का नाम आशियम्मा था। A P J Abdul Kalam की परवरिश एक संयुक्त परिवार में हुई थी। अब्दुल कलाम का परिवार समाज में एक प्रतिष्ठित परिवार माना जाता था। अब्दुल कलाम की मां का खानदान बड़े रुतबे वाला था। अंग्रेजों के समय में इनके खानदान को बहादुर की पदवी से नवाजा गया था। अब्दुल कलाम के पिता बेहद सरल व्यक्तित्व वाले इंसान थे। वे सभी भौतिक सुख सुविधाओं से खुद को दूर रखते थे। कलाम पर भी अपने पिता के व्यक्तित्व का खासा असर था। यही वजह है कि कलाम अपने सभी भाई बहनों में से सबसे साधारण थे। अब्दुल कलाम के पिता अक्सर एक बात कहते थे, जब आफत आए तो आफत की वजह समझने की कोशिश करो। मुश्किल हमेशा खुद को परखने का मौका देती है।